Always welcome Sathiyo, Digital Class Hamesha aapke sath. साथियों, अपनी Fluid Mechanics and machines की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, वो सारे नोट्स आप Pdf फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि अपनी strength of material series complete हो चुकी है, सारे नोट्स आपको Pdf फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। बेसिक से लेकर गेट लेवल एग्जामिनेशन तक आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं आपका टाइम सेव कराने के लिए। हमारी तरफ से आपको ये नोट्स दिए जा रहे हैं। साथियों, इससे पिछली वीडियो में हमने जाना था फोर्स vortex मोशन में किस प्रकार ये गवर्निंग इक्वेशन से अपनी इक्वेशन ड्राइव होती हैं। साथियों, ये जो कि जेड एक्सिस पर हाइट बताती हैं, पैराबोलिक इक्वेशन हमें प्राप्त होती थी। अब इस वीडियो में हम जानने वाले हैं total height of vortex paraboloid by Digital Class। ये अपना पेज नंबर 102 Digital Class। इस प्रकार आप देख सकते हैं, यदि फ्लूइड भरा हुआ हो इस प्रकार, इसमें यदि ये फ्री vortex बनता है और इसको यदि किसी कंटेनर में रखकर इसको रोटेट किया जाए साथियों, तो ये हमें फोर्स vortex प्राप्त होता है। इस प्रकार इसका अरेंजमेंट हुआ है। ये कंटेनर है कोई, उसमें फ्लूइड भरा हुआ है और इसको इस प्रकार घुमाया जा रहा है। ओमेगा वेलोसिटी से, एन आर पी एम से किसी प्रकार हो सकता है। अब रोटेशन से इस प्रकार इसमें कर्व बन जाता है, फ्लूइड राइज होता है साइडों में साथियों बाहर की तरफ। अब मान लेते हैं पहले यहाँ था इसका लेवल साथियों फ्लूइड का, और घुमाने के बाद इस प्रकार बन जाता है कर्व। तो इस प्रकार इस लेवल से इसकी हाइट ऊपर ए है और नीचे बी है, इस प्रकार आप देख सकते हैं। इसको नो स्पिल कंडीशन कहा जाता है, जब दोनों बराबर हों बेस से ऊपर नीचे इस प्रकार। अब आप देख सकते हैं इसमें से आप बेस इसको मानते हैं तो आपको हाइट एक और ये दो, दो हाइट होंगी साथियों। कोई भी आप कहीं से मेजरमेंट करना चाहें तो इस प्रकार आप कोऑर्डिनेट ये बिंदु ले सकते हैं, ये बिंदु ले सकते हैं। पिछली वीडियो जो हमने दो पॉइंटों पर स्टडी की थी जो कहीं बीच में थे। यहाँ पर अब हम ये जेड एक्सिस वाली ये हाइट मेजरमेंट लेना चाहते हैं तो एक ये हाइट और एक ये इसकी रेडियस कंसीडर करते हैं। तो इस प्रकार जैसा कि हम जानते हैं ये कंटेनर की रेडियस है फुल हाइट पाने के बाद, और ये जेड एक्सिस है अपना जीरो यहाँ से लेकर ये इसका जेड एक्सिस हो जाएगा। यदि आप ओरिजिन ये ऊपर वाले जीरो जीरो मान के चलते हैं तो आप इस प्रकार हाइट लेंगे, इसी प्रकार प्रेशर मेजरमेंट करेंगे, जैसा आप चाहें उस प्रकार से आप कर सकते हैं। वी नो दैट, जैसा कि हम जानते हैं पिछली वीडियो में एक इक्वेशन हमने देखी थी किस प्रकार आती है। अब इस इक्वेशन में हम वैल्यू पुट करते हैं इन दो पॉइंटों के लिए। आर वन लेते हैं साथियों जीरो जीरो, इस प्रकार आप देख सकते हैं, और ये अपना जेड है, यहाँ पर ओरिजिन ऊपर माना है तो माइनस जेड ले सकते हैं इसको, आप चाहें तो प्लस जेड ले सकते हैं, ये आपके बेस के ऊपर डिपेंड करता है आप इस पॉइंट को रेफरेंस मानते हैं या इस लेवल से आप मेजरमेंट ले रहे हैं। यहाँ पर ऊपर से मेजरमेंट लिए जा रहे हैं इसलिए वैल्यू नेगेटिव दी जा रही है। यहाँ पर आर टू आप कहेंगे साथियों, आर वन कितनी थी अपनी zero, R two maximum capital R हो सकती है जो कंटेनर की है, और जेड टू क्या है जीरो साथियों। तो इस प्रकार if Z one zero then R one capital R, Z two minus Z then R two zero zero. तो इस प्रकार से साथियों इन दोनों पॉइंटों के कोऑर्डिनेट आप देख सकते हैं।
इस पॉइंट को यदि आप रेडियस जीरो है, जेड एक्सिस ऊपर से ले रहे हैं तो मैक्सिमम जेड हो सकता है, और इस पॉइंट पर आप देखेंगे साथियों जीरो जीरो है और यहाँ पर रेडियस आर हो सकती है और जो जेड एक्सिस है वो जीरो है साथियों। ये अपना आर और दूसरा कोऑर्डिनेट है वो जेड एक्सिस वाला है। अब ये वैल्यू हम इक्वेशन में रखेंगे साथियों, तो इक्वेशन में हमें क्या प्राप्त होता है, यहाँ पर आप देखेंगे Z two minus Z one, तो जेड टू कितना है अपना जीरो, और यहाँ माइनस जेड है, ये ऑलरेडी माइनस साइन था तो ये प्लस हो जाता है इस प्रकार से। ये रेफरेंस का अंतर है साथियों, आप ऊपर से ले रहे हैं रेफरेंस तो आपको यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू रखी जा रही है, क्योंकि इस प्रकार आप लेते हैं तो नीचे वाले यहाँ नेगेटिव साइन होते हैं इस प्रकार, यहाँ ऊपर वाले प्लस वाले होते हैं। आर वन अपना जीरो है साथियों और आर टू कितना है अपना ये आर, इसको आप माइनस लेना चाहें ये तो पॉजिटिव रहेगा, माइनस लेने की आवश्यकता नहीं है, माइनस होता तो भी ये इधर पॉजिटिव हो जाता, लेकिन ये तो पॉजिटिव रहेगा आर टू, तो इस प्रकार आर स्क्वायर आ जाता है। तो हमें फाइनली इक्वेशन प्राप्त होती है z is equal to omega square divided by two G R square. इससे आप कह सकते हैं साथियों ये वैल्यू कांस्टेंट है, तो z directly proportional to R square, radius के स्क्वायर के बराबर समानुपाती है इसके। जैसा कि आपको पिछली वीडियो में बताया जा चुका है, पैराबोलिक या पैराबोलॉइडिक इक्वेशन है अपनी। तो इस प्रकार साथियों अब यदि आप वॉल्यूम निकालना चाहें, सिर्फ जो ये आपका पैराबोला है इसमें कितना फ्लूइड आ सकता है साथियों, इसका आप वॉल्यूम निकालना चाहें तो किस प्रकार निकाल सकते हैं, इस प्रकार आप देख सकते हैं। ये direct formula volume of paraboloid, यहाँ पर V is equal to pi R square divide by two into H में साथियों, pi R square H divide by two, यहाँ पर एच क्या है, जेड है साथियों, हाइट है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं इसको। अब आप इसको इस प्रकार भी याद रख सकते हैं, एक पैराबोला ऊपर एक नीचे, इस प्रकार मुँह हो, इन दोनों की ये लाइन देखी जाए साथियों तो एक लाइन घटेगी एक बढ़ेगी। यदि आप ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो ये वाला इसका कर्व है वो घटेगा साथियों, क्योंकि ऊपर कौन है और नीचे इसका बढ़ेगा। इस प्रकार यहाँ आप देखेंगे इधर छोटा सर्किल है तो इधर बड़ा है, तो एक दूसरे के बैलेंस करते रहते हैं, तो एक प्रकार से सिलेंड्रिकल वॉल्यूम आपको प्राप्त होता है। इसे आप कह सकते हैं कि दो पैराबोलाओं का वॉल्यूम एक सिलेंडर के बराबर होता है। इस प्रकार इसे याद रखने के लिए ये डायग्राम आप अपने जहन में रख सकते हैं। तो वॉल्यूम इसका pi R square H divided by two होता है साथियों। यदि इस टॉपिक से रिलेटेड, वॉर्टेक्स मोशन से रिलेटेड आप अपने पॉइंट नोट करना चाहते हैं तो यहाँ आप उन्हें नोट कर सकते हैं। एडवांस पॉइंटों के लिए स्पेस है आपके लिए, बात बीच बीच में आपको बताया जाता है कि आप ब्लैंक पेज रखें, स्पेशल नोट्स आप चाहें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट नोट कर सकें। उम्मीद करते हैं साथियों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो अपने सुझाव भी हमारे साथ साझा कर सकते हैं, आप हमें फीडबैक दे सकते हैं। इस कंटेंट से रिलेटेड आप हमें कोई सुझाव देना चाहें तो अवश्य बताएं। कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।